Hello friends, welcome back to my YouTube channel Study@rt Hub. So आज डिस्कस करने वाली हूँ जून 2013 थर्ड क्वेश्चन पेपर। इवन आप चैनल पर न्यू हैं, आपने प्रीवियस वीडियो सॉल्व करना है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अभी तक जितने भी एग्जाम्स हुए हैं regarding to JRF visual art, सारे ही क्वेश्चन पेपर के वीडियोस आपको प्लेलिस्ट से मिल जाने वाले हैं। प्लेलिस्ट का नेम है JRF, JRF visual art. Even आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एक्चुअली मुझे जून 2013 का क्वेश्चन पेपर अरेंज नहीं हुआ, सो मैं बुक पीडीएफ क्रिएट करके रिप्रेजेंट कर रही हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन फर्स्ट, चावंड रागमाला। अच्छा एक मिनट रुक जाइए, पहले मेरा क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराने का मेन मकसद ये है कि अगर आप फ्रेशर हैं, न्यू हैं, फर्स्ट टाइम जेआरएफ की प्रिपरेशन कर रहे हैं, दैट मीन्स आपको सबसे अच्छे से सिलेबस को फॉलो करना है। और सिलेबस में कौन-कौन सा टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सा टॉपिक ऐसा है जो स्कोरिंग मार्क्स है, मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है, आप ज़रूर देख लीजिएगा। इवन अगर आपको सिलेबस का पीडीएफ चाहिए होगा तो मेरे टेलीग्राम से, टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा। सेकंड इंपॉर्टेंट टास्क ये है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर, जब आप सिलेबस अच्छे से फॉलो करेंगे देन क्वेश्चंस पेपर ईजिली आप समझ पाएंगे कि कौन-कौन सा टॉपिक ऐसा है जो ज़्यादा बार पूछा गया है, ठीक है, उससे काफ़ी हेल्प होने वाला है। इसलिए मैं आपके सामने रिप्रेजेंट कर रही हूँ 2013 जून क्वेश्चन पेपर। इवन क्वेश्चंस पेपर से ही बहुत सारे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे और आप सिलेबस अच्छे से देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। चावंड रागमाला महत्वपूर्ण चित्रित पांडुलिपि है मेवाड़ शैली की। Myths and symbols in Indian arts and civilization Heinrich Zimmer की है ये पुस्तक और ये काफ़ी बार पूछा गया पुस्तक है। Myths and symbols in Indian art and civilization किसकी है? हेनरिक जीमर की। अकबर के शासनकाल से नहीं है। पदशनामा किसके टाइम ड्यूरेशन का है? पदशनामा शाहजहां के शासनकाल से संबंधित है। और जितने भी इलस्ट्रेशन से रिलेटेड इलस्ट्रेशन स्टोरीज मिलेगी वो अकबर के टाइम ड्यूरेशन में मिलेगी। बस ये पदशनामा जो है वो शाहजहां के टाइम ड्यूरेशन की है। मकबरे से जुड़े लगे तोरण पाए गए थे किसमें? अटाला मस्जिद जौनपुर में। स्पेनिश चित्रकार नहीं है, कौन नहीं था? फिलिप्पो ज्यूवारा इटालियन थे। चित्रों का वर्णन करने के लिए वर्णन करने के लिए हेरोल्ड रोसेनबर्ग द्वारा उन्नीस सौ बावन ईस्वी में एक्शन पेंटिंग शब्द प्रतिपादित किया था जैक्सन पोलॉक ने। और जैक्सन पोलॉक का जब नेम आ जाए तो क्या याद आ जाता है? ड्रिप आर्ट। ड्रिप आर्ट जो पेंटिंग फैलाकर, छिड़क कर, अब डॉट मतलब ड्रिप के थ्रू टपका कर करना शुरू किए थे जैक्सन पोलॉक।
एब्स्ट्रैक्ट एक्सप्रेशनिज्म आर्ट मूवमेंट से बिलोंग करते हैं और ये आर्ट मूवमेंट एक्सप्लोर हुआ था अमेरिका में। टाइम ड्यूरेशन है 1940-50 के टाइम ड्यूरेशन में एक्सप्लोर हुआ है। विज्ञान और कला सर्वनिष्ठ नहीं है, क्या नहीं है? संवेदना। पीवीए घोल को हल्का संवेदनशील बनाने के लिए उपयोग किया जाता है किसका? अमोनिया डाइक्रोमेटिक का। फाल्स बाइटिंग, फाल्स बाइटिंग किसे कहते हैं पता है? जो गलत कटाव हो जाता है, गलत कटिंग, जैसे हम जब प्रिंट मेकिंग में कोई प्रोसेस कर रहे होते हैं, गलत कटाव को बोलते हैं धातु की प्लेट में फाल्स बाइटिंग। मूवेबल टाइप का आविष्कार हुआ था 1050 एडी में, किसके थ्रू? जॉन गुटनबर्ग के थ्रू। अल्बर्ट ड्यूरर के काश उत्कीर्णन को अभिप्रेरित किया था माइकल वॉल की कृति ने। भारत में लिथोग्राफी प्रिंटिंग कब शुरू हुई थी? 1820 के टाइम ड्यूरेशन में, और पहली बार सत्रह में सर सेनेफेल्डर, सर सेनेफेल्डर इन्होंने शुरू किया था लिथोग्राफी प्रिंटिंग। 20वीं शताब्दी के ग्राफिक डिजाइनर्स को प्रबल रूप से प्रभावित किया था बाहाउस आंदोलन ने। अब बाहाउस शुरू हुआ था वीमर नगर जर्मन में और इसके जन्मदाता कहे जाते हैं वॉल्टर ग्रोपियर। यूरोपियन भाषा भविष्य का निर्माण का दावा किया बाहाउस आंदोलन ने। देशभक्ति पूर्ण मिले सुर मेरे तुम्हारे, इवन गवर्नमेंट जॉब एग्जाम में भी पूछा गया क्वेश्चन, अभी लास्ट ईयर ही पूछा गया था पीजीटी एग्जाम में। 1998 में भारतीय टेलीविजन पर प्रसारित किया गया रचना है, रचा था अतुल्य भारत के लिए। ओगिल्वी ने जिस पुस्तक में लिखा है मैंने खून चखा है, वह कौन सा था पुस्तक? Confessions of an advertising man. और डेविड ओगिल्वी कौन है? He was the founder, father of advertisement. Advertisement के जन्मदाता इन्हें कहा जाता है। वो आवश्यकता और कार्य के संबंध में सोचते हैं, वे अपनी समस्याओं का समाधान करने में समक्ष हैं, परंतु उसकी कल्पना अंतहीन है। पॉल रैड के बारे में लाजलो मोहिली नेगी ने कहा था। चीनी कम फिल्म का निर्देशक किया आर बालकृष्णा ने। स्टोन हेज ग्रेट ब्रिटानी में है और स्टोन हेज क्या है तो ये थ्री पासार, तीन पत्थर को इस तरह से कंपोस्ट किया गया है। योद्धा शिल्पकृति बनाई गई थी चीन में और योद्धा बहुत फेमस है आर्म, आर्मी मैन के नाम से। लाइक इस तरह से एक ग्रेव टाइप का होल है, यहाँ पे आर्मी मैन को खूब सारा दिखाया गया है।
स्नफ बाटल्स नसबाज शीशियां बनाने के लिए विख्यात चीन है। बोचियानी का अंतरिक्ष में बोतल का विकास शिल्पकृति है जो समाविष्ट है भविष्यवादी, भविष्यवाद में। मुदगर बना होता था किससे? काष्ठ से बना होता था, ठीक है, याद रखना है मुदगर किससे बना होता था? काष्ठ से। काफी बार पूछा गया क्वेश्चन है। कोणार्क में सूर्य मंदिर के जगमोहन पर सूर्यदेव की प्रतिमाएं बनी हैं, किससे बनाई गई थी? ब्लैक क्लोराइड से, ठीक है, ब्लैक क्लोराइड या हरा क्लोराइड से बना हुआ था। पॉप कलाकार अमेरिकन नहीं है, कौन नहीं था? रिचर्ड हैमिल्टन, ब्रिटिश नागरिक, इनको ब्रिटिश की नागरिकता मिली थी, ब्रिटिश का सिटीजनशिप मिला था रिचर्ड हैमिल्टन को। पॉप कलाकार हैं। पॉप कला स्टार्ट कहाँ हुआ था? अमेरिका में, अमेरिका इंग्लैंड में शुरू हुआ था, इंग्लैंड में, याद रखना है, इंग्लैंड में शुरू हुआ था और फ्लोरिश्ड हुआ था अमेरिका में। विनोद बिहारी मुखर्जी ने अपनी वर्ष 1960, 1946 टू 47 के टाइम ड्यूरेशन में मेडाइवल संत भित्ति चित्र रेडी किए थे। किस टेक्निक में? फ्रेस्को ब्यूनो टेक्निक में। अति यथार्थवादी चित्रकार the wall of the moon most most important है, the wall of the moon भित्ति चित्र पेरिस में रेडी किए थे यूनेस्को इमारत पर जॉन मीरो ने। काफी बार पूछा गया क्वेश्चन है, मैंने 5 स्टार लगा दिया है, नोट डाउन भी कर लीजिएगा। इवन गवर्नमेंट जॉब एग्जाम में भी पूछा गया है और जेआरएफ में तो पूछा ही गया है। एक तैल चित्र है, ऑयल कलर पेंटिंग बनाए थे यामिनी रॉय का मदर एंड चाइल्ड। व्यक्ति चित्र की चित्रकारी जो ग्रीक यथार्थवाद आगे तीसरी शताब्दी तक ले गया, ले जाया गया, प्रारंभिक उदाहरण मिल सकता है पोम्पोई से रोमन चित्रकारी में। फै-, फैविज्म जिसे बोलते हैं फाववाद, फैविज्म से प्रेरणा लेता है बेंजेंटाइन स्टेनलेस ग्लास। अमृता शेरगिल की पेंटिंग्स का क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस अरेंज करना है। सबसे पहले इन्होंने न्यूड बनाई है 1934, मदर इंडिया 1935, टू गर्ल्स 1939 और एंशिएंट स्टोरी टेलर्स 1940। क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस अरेंज करना था। कल्पसूत्र चौदह सौ उनतीस, अब ये बता उनतालीस, चौदह सौ उनतालीस वाला कल्पसूत्र मांडू का था। तीन कल्पसूत्र बहुत फेमस है, जिसमें से 1380 का कल्पसूत्र गुजरात वाला है और चौदह सौ उनतालीस का मांडू वाला, उसके बाद 1465 का जौनपुर वाला सबसे सर्वश्रेष्ठ जौनपुर वाले कल्पसूत्र को माना जाता है। नेक्स्ट है नियामतनामा, ये भी मांडू में चित्रित किया गया था 1505 में। नियामतनामा में बेसिकली स्टोरीज को कैप्चर किया गया है पाक शास्त्र पकवान के बारे में। नेक्स्ट है अकबर अकबर का हाथी पर गंगा पार करना नाइनटीन फिफ्टीन सिक्सटी सेवन में रेडी किए थे। फिर उसके बाद है भगवत पुराण गुलेर का है 1780 टू 1790। क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस अरेंज करना है। कुतुब मीनार, कुतुब मीनार का टाइम ड्यूरेशन है 1193 का। चाँद मीनार है, चाँद मीनार है जो वो दौलताबाद में है। देखिए चार मीनार हैदराबाद में है और चाँद मीनार दौलताबाद में है 1435 का। फिरोज मीनार 1486 टू 89 टाइम ड्यूरेशन। फिर उसके बाद चार मीनार है 1591। देखिए चार मीनार जैसा कि आपको पता है हैदराबाद का है और चाँद मीनार दौलताबाद का है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। उत्तर से दक्षिण के तरफ क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस को अरेंज करना है। सबसे पहले आ जाएगा अवंती स्वामी मंदिर, उसके बाद आ गया मुंडोरा का सूर्य मंदिर, एक अश्मीर कैलाशनाथ मंदिर एलोरा का, और फिर लास्ट बृहदेश्वर मंदिर तंजौर का। जिन सर्वश्रेष्ठ एनिमेशन फिल्म फीचर फिल्मों का एकेडमी पुरस्कार प्राप्त हुआ है उनका क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस अरेंज करना है। सबसे पहले श्रैक 2002, रेटाटिबल 2008, टॉय स्टोरी थर्ड 2011 और ब्रेव 2013। क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस सबसे पहले चित्रलिपि, उसके बाद आइडियोग्राफिक, हेरोग्लिफिक, देन रोमन अक्षर। हेरोग्लिफिक मिस्र की बहुत फेमस लिपि है, ऑडियोग्राफ्स और चित्रलिपि जिसमें पेंटिंग्स के थ्रू कंपोज किया जाता है, पिक्चर्स के थ्रू, चित्र भी होते हैं उसमें। नेक्स्ट देख लीजिए, यहाँ भी क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस है। कैलोग विज्ञापन 1900, W W I American recruiting poster 1918, Coke विज्ञापन 1940, मार्लबोरो मैन 1954। क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस सबसे पहले सालभंजिका भरहुत में देखने को मिल जाएगी, गंगा अवतरण मामल्लपुरम में, Ravan shaking mount Kailash, Kailashnath temple Ellora के गुफा नंबर 16 में, अप्सरा खजुराहो में। मूर्तिकारों का क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस अरेंज करना है। सबसे पहले कुमुद पटेल 1929, ज्योत्सना भट्ट ज्योति भट्ट की पत्नी है, ज्योति भट्ट की पत्नी है ज्योत्सना भट्ट 1940, पांडुरंगाया दरोज जिन्हें बोलते हैं पी आर दरोज 1944, क्रिस्टीन माइकल 1960। वीनस मूर्तिशिल्प मूर्तिकारों का क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस अरेंज करना है। Giorgione 1485, Giorgione Titian, Lorenzo Caravaggio तोलो ये सारे बिलोंग करते हैं हाई रेनेसा के वेनिसगढ़ के आर्टिस्ट हैं। नेक्स्ट है कैरावेजो, बरूक आर्ट के जन्मदाता कहे जाते हैं। कैरावेजो 1571 में जन्म हुआ। चार दिन सोलह सौ निन्यानवे, फ्रांसिस दी गोया सत्रह सौ छियालीस, फ्रांसिस दी गोया संधि कलाकार कहा जाता है, इवन रोमांटिसिज्म आर्ट मूवमेंट से बिलोंग करते हैं। सचित्र पांडुलिपियों का क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस अरेंज करना है। सबसे पहले हो जाएगा अष्टसहस्रिका प्रज्ञा पारमिता पहली शताब्दी का, पाल डायनेस्टी का है। फिर आ जाता है चौर पंचाशिका ग्यारहवीं शताब्दी का, चौर पंचाशिका के लेखक विल्हड़ कहे जाते हैं। कालकाचार्य कथा चौदहवीं शताब्दी, फिर हमजानामा सोलहवीं शताब्दी मुगल डायनेस्टी का। यहाँ भी क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस अरेंज करना है। Abdul Rahman Chughtai nineteen eighteen ninety seven, K S Kulkarni 1918, A Ramachandran 1935 और अतुल डोडिया 1959। ठीक है, उसके बाद यहाँ भी क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस ही अरेंज करना है। प्रिंट मेकर का Anupam Sood 1921, sorry Haren Das 1921, Anupam Sood 1944, Vilas Shinde 1953, Walter D Souza 1957। Print maker का सीक्वेंस देखिए, प्रोदिगल्सन रैम्ब्रा का है 1668, स्लीप ऑफ रीजन गोया की है 1799, Jean Avril Avril at Jardin de Paris Toulouse Lautrec का है 1893, द स्क्रीम एडवर्ड मुंक का है 1893। अजप्शन और रीजन वाले क्वेश्चन है, अभिकथन और तर्क वाले। सबसे पहले अभिकथन देख लेते हैं। प्राथमिक एवं द्वितीयक रंग के मिश्रण में तृतीयक रंग बनते हैं। प्राथमिक और द्वितीयक जब दो कलर्स को जब हम मिक्स करते हैं तो थर्ड कलर बन जाता है, टर्शरी कलर। बिल्कुल अभिकथन सही है, जिसके कारण तृतीयक रंग दो शब्दों के नाम जैसे नीला हरा, लाल बैंगनी, पीला नारंगी नाम से जाना जाता है। अभिकथन भी सही है और कारण भी सही है, दोनों सही है। अभिकथन है रंग पर हमारी प्रतिक्रिया सांस्कृतिक विशिष्ट है। वान गॉग ने पीले को भगवान को रिझाने योग्य का रंग कहा है। रशियन लोग बोलचाल की भाषा की अभिव्यक्ति में मनोचिकित्सा को पीला घर कहते हैं। अभिकथन बिल्कुल सही है। कारण देख लेते हैं, क्योंकि डायलन ने सारांश प्रस्तुत किया जब कहा सूरज पीला नहीं है, यह चूजा है, और कंडेंस्की ने कहा नारंगी लाल है जो पीले द्वारा मानवता को समीप लाया जाता है। तो देखिए अभिकथन तो बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन कारण गलत है। ये चूजा वोजा वाला कुछ नहीं होता, ठीक है, ये गलत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
अभिकथन है एक रूप से वो नुक्ता जो प्रश्न चिन्ह के नीचे रहता है, आई के ऊपर रहता है, बिंदु कहलाता है। शब्द की व्युत्पत्ति मनुष्योत्वारोप प्रकट करता है, जैसे कि ठंडल या कंधा। देखिए अभिकथन तो बिल्कुल सही है। अब कारण देख लेते हैं। जीवन के आंगिक बोध ने रोमन अक्षर को ज्यामितीय ग्रीक से पृथक किया। अजप्शन और रीजन दोनों सही है। ठीक है, अभिकथन भी सही है और कारण भी। अभिकथन अजप्शन है। अति यथार्थवादी चित्रकार अतर्कपूर्ण क्षेत्र तथा कल्पना की दुनिया से निकले तत्वों से संगठित होती है। कारण देख लेते हैं रीजन, क्योंकि अति यथार्थवादी अक्सर अचेतन मानस में दबी हुई इच्छाओं को प्रस्फोटन था। सो देखिए यहाँ पर अजप्शन और रीजन दोनों सही हो गया। क्यों? क्योंकि देखिए अति यथार्थवाद जो होता था उसे इंग्लिश में बोलते हैं सेरलिज्म। सेरलिज्म आर्ट मूवमेंट बोलते हैं। सेरलिज्म आर्ट मूवमेंट स्टार्ट हुआ था 1924। कहाँ पे शुरू हुआ था पता होना चाहिए कि फ्रांस में शुरू हुआ था। और सल्वाडोर डाली यहाँ के फेमस आर्टिस्ट कहे जाते हैं। नेक्स्ट है मन रे, और भी काफ़ी आर्टिस्ट हैं, मैन रे हो गए हैं, सल्वाडोर डाली और मैक्स अर्नेस्ट। इवन यहाँ पर देखिए वर्क जो हुआ था वो कैसा हुआ था और किसके मनोविश्लेषण से ये आर्ट मूवमेंट एक्सप्लोर हुआ था। आपने सिगमंड फ्रायड का नाम सुना होगा, सिगमंड फ्रायड, ठीक है। इनके जो थ्योरी थी लिबिडो थ्योरी और unconscious and subconscious mind, even इनके थ्योरी से ये आर्ट मूवमेंट एक्सप्लोर हुआ था। एक फेमस फिलोसफर हैं। उसके बाद प्रणेता कवि यहाँ पे कहे जाते हैं आंद्रे ब्रिटेन या आंद्रे ब्रेतो, ठीक है। आंद्रे ब्रिटेन कह लो या फिर आंद्रे ब्रेतो, दोनों नामों से इनको जाना जाता है। इंग्लिश में आंद्रे ब्रिटेन कहते हैं, हिंदी में आंद्रे ब्रेतो कहा जाता है, ठीक है। और स्टार्ट हुआ 1924 में अनकॉन्शियस एंड सबकॉन्शियस माइंड के अलावा यहाँ पे देखिए जो पेंटिंग्स को कैप्चर किया गया था वो ड्रीमी लाइफ को, फैंटेसी को कैप्चर किया गया था, ठीक है। ये ज़्यादा फेमस रहा है। चलिए नेक्स्ट लाइन देख लेते हैं, नेक्स्ट कोटेशन, कोटेशन कह रही हूँ सॉरी, अभिकथन। अभिकथन है शुंगकालीन मूर्तियों से सपाट धरातल सहित अल्प उद्भृत आवश्यक उत्कीर्णन किए जाते हैं। अभिकथन सही है या गलत है आपको बताना है। देखिए अभिकथन बिल्कुल सही है। अब देख लेते हैं कारण, क्योंकि मूर्तिकारों के परिप्रेक्ष्य का ज्ञान नहीं था। मूर्तिकारों को परिप्रेक्ष्य का ज्ञान, ऐसा तो नहीं है ना कि मूर्तिकारों को पर्सपेक्टिव का नॉलेज नहीं होगा। तो कथन सही है, अभिकथन सही है, लेकिन कारण गलत हो जाएगा। मोस्ट प्रोबेबिलिटी जहाँ पे निगेटिविटी के बारे में बात हो जाए नहीं के बारे में, तो वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस रॉन्ग ही हो जाते हैं मोस्ट प्रोबेबिलिटी, ठीक है, not sure. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
अभिकथन है अजप्शन, ऐसा कहना युक्तियुक्त होगा कि अमूर्त कला से, अमूर्त कला के क्षेत्र में कलाकार की अभिव्यक्ति में सामाजिक वास्तविकता का समाकलन होता है। कारण देख लेते हैं, क्योंकि रूप और विषय वस्तु दोनों में मूर्त छवि के सृजन करते समय समसामयिक सुसंगतता की मांग मानव अभिव्यक्ति के लिए अंतर्निहित और स्वाभाविक होता है। अभिकथन और कारण दोनों सही हैं। अभिकथन देख लेते हैं। अजप्शन, ग्राफिक आर्ट की जड़ें प्रिंट मेकिंग में होती हैं। ग्राफिक आर्ट की जो जड़ें होती हैं वो प्रिंट मेकिंग में ही होती हैं। अभिकथन सही है। कारण देख लेते हैं, क्योंकि ग्राफिक आर्ट ने द्विपक्षीय दिशा पकड़ी है, एक विशुद्ध मूर्त अभिव्यक्ति की ओर और दूसरी औद्योगिकी, औद्योगिक उपयोगिता की ओर। अभिकथन और कारण दोनों सही है, लेकिन ये एक दूसरे का मतलब एक दूसरे से रिलेट करके सही नहीं है। जैसा कि देख लीजिए ए और आर दोनों सही है, परंतु यह अभिकथन का सही कारण नहीं है। ओहो, क्या हो रहा है, एक सेकेंड, हाँ देख लीजिए। अभिकथन है अजप्शन, सनत करने रंग सांद्रता प्रिंट में वांछनीय मूर्त प्रभाव डालने के लिए सनमाइका का पता लगाकर उसका उपयोग किए। अभिकथन बिल्कुल सही है। और सनतकर बहुत फेमस है वुड इंटैग्लियो का, के लिए। वुड इंटैग्लियो के लिए पूछा जाता है, वुड इंटैग्लियो के लिए कौन जाना जाता है? सनतकर। क्योंकि यह आधुनिक भारतीय कला का ऐसा काल था जब प्रिंट मेकर, प्रिंटकार माध्यम और सामग्री में सभी संभव नए क्षेत्रों का पता लगा रहे थे। अभिकथन और कारण दोनों सही है। अभिकथन है अजप्शन, स्पष्ट रेखाएं और सुगठित रूप अल्बर्ट ड्यूरर के प्रिंट की विशेषता है। अभिकथन बिल्कुल सही है। कारण देखिए, क्योंकि अल्बर्ट ड्यूरर का प्रारंभिक प्रशिक्षण पारंपरिक स्वर्ण शिल्पी परिवार में हुआ। तो देखिए इनका जो जन्म हुआ था, इनके फादर क्या थे? गोल्ड स्मिथ थे। तो ऑफ कोर्स इनका जन्म स्वर्ण शिल्पी परिवार में ही हुआ था। अभिकथन और कारण दोनों सही है। अभिकथन देख लेते हैं।
अभिकथन पहले देख लेते हैं। अजप्शन क्या कहा जा रहा है कि माटी या प्लास्टर की मूर्ति का प्रतिरूप तैयार करने से पूर्व लोहे आर्मेचर से कार्य आरंभ करना अनिवार्य है। तो देखिए अभिकथन जो है वो बिल्कुल सही है। अच्छा ये बताएँ आर्मेचर होता क्या है? आर्मेचर आपने यूज़ किया होगा बीएफए सेकेंड ईयर में, जब हम लोग स्कल्पचर बना रहे होते हैं मूर्तियाँ, then उसमें लोहे के आर्मेचर का यूज़ करते हैं। और आर्मेचर का यूज़ होता कहाँ है? हॉलो और सॉलिड। हॉलो और सॉलिड टू टाइप के स्कल्पचर होते हैं ना क्ले मॉडलिंग में। क्ले मॉडलिंग में एक होता है हॉलो, दूसरा होता है सॉलिड। आर्मेचर का यूज़ करते हैं सॉलिड स्कल्पचर में, ठीक है। आपको याद रखना है कि सॉलिड में आर्मेचर का यूज़ किया जाता है और लोहे का एक वायर तार होता है। और दूसरा देख लेते हैं कारण क्या है। कांस्य और पीतल की धातु मूर्तियों में भी मूर्ति के आकार को अंदर से स्थिरता देने के लिए लोहे के आर्मेचर का यूज़ करना आवश्यक है? नहीं, बिल्कुल आवश्यक नहीं है, क्योंकि जो लोहे का आर्मेचर होता है वो मिट्टी या प्लास्टर में ही यूज़ किया जाता है उसे स्टेबल करने के लिए, ताकि वो टूटे ना। क्योंकि जब हम बना रहे होते हैं तो वो एक चिकोटी पद्धति प्रोसेस में होता है, क्ले मॉडलिंग में एडिटिव प्रोसेस में, एडिटिव प्रोसेस में बना रहे होते हैं, क्योंकि एक डॉट से पॉइंट पॉइंट जोड़ जोड़ के बनाना होता है। सो यहाँ पे अभिकथन बिल्कुल सही है, लेकिन कारण बिल्कुल गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अभिकथन है कांस्य की मूर्तियां पीतल की मूर्तियों से अधिक मजबूत होती हैं। अन्य धातुओं को सम्मिश्रण कांस्य को मजबूत बनाना है तो बनाता है। तो देखिए अभिकथन बिल्कुल सही है, ठीक है। कांस्य की जो मूर्तियां होती हैं ब्रॉन्ज की, वो पीतल की मूर्तियों से अधिक मजबूत होती हैं। कारण है कांस्य के ताम, कांस्य में तांबे का उच्च अनुपात, जिसमें कुछ शीशा मिला रहता है, इस सामग्री को दृढ़तर बनाता है और उस माध्यम में और अधिक लचीलापन को यकीनी बनाता है। तो दोनों सही है, अभिकथन भी सही है और कारण भी सही है। ये सारे पता है ब्रॉन्ज कास्टिंग के अजप्शन और रीजन वाले क्वेश्चंस हैं। अगर आपने स्कल्पचर का पोर्शन अच्छे से क्लियर किया हुआ है तो ये सारे क्वेश्चंस में आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होने वाला है। अभिकथन देख लीजिए, प्रकृति में विभिन्न वस्तुओं का अध्ययन और उनकी उनकी पृष्ठभूमि की स्पर्श संवेदना को समझना मूर्तिकला के विद्यार्थी के प्रारंभिक प्रशिक्षण का अनिवार्य अंग है। अभिकथन बिल्कुल सही है। अब देख लेते हैं कारण क्या कहा जा रहा है। इससे उन्हें न केवल अभिव्यंजना के माध्यम की स्पर्शीय गुणवत्ता को समझने में सहायता मिलती है, बल्कि बुनावट में भी यह तीक्ष्ण सजगता का विकास करती है। इस अभ्यास द्वारा यह निश्चित हो जाता है कि वस्तु की सजीव सच्चाई को समग्रता से समझा गया। तो अभिकथन और कारण दोनों सही है। अजप्शन वाले क्वेश्चन पहले देखते हैं। गौथिक काल में मूर्तियों व वास्तुकला की तुलना में चित्रकला की भूमिका कम रही है। अभिकथन बिल्कुल सही है। अब कारण देख लेते हैं, क्योंकि चित्रकला की अपेक्षा नौ स्थापत्य निर्माण ने प्लास्टिक कलाओं को व्यापक प्रदान क्षेत्र प्रदान किया। अभिकथन और कारण दोनों सही है। अभिकथन देख लेते हैं। सबसे पहले पारंपरिक भारतीय चित्रकला ने ऐतिहासिक विषय वस्तु का परिहार किया और धार्मिक विषयों पर अपना ध्यान केंद्रित किया। अभिकथन बिल्कुल सही है। कारण देख लेते हैं, क्योंकि उस काल में सांस्कृतिक अभिव्यक्ति का मात्र निर्धारक कारक धर्म था। दोनों ही सही है, अभिकथन और कारण दोनों। अजप्शन प्रतिष्ठान कला एवं स्वयं प्रतिष्ठान कला स्वयं की चित्रकला तक ही सीमित नहीं कर, सीमित नहीं करती। कारण है क्योंकि प्रतिष्ठान कला की एक ही कृति में मूर्त अभिव्यक्ति के सभी रूपों को समाहित करने की संभावनाओं का उपयोग करती है। तो अभिकथन और कारण दोनों ही सही है। मैच द फॉलोइंग्स वाले क्वेश्चन है। Diego Velazquez Triumph of Bacchus, Frans Hals Male Babe, Edvard Munch the Scream, Modigliani portrait of Chaim Soutine. वस्तुएं एवं उनके संग्रहालय के बारे में। अशोक का शीर्ष स्तंभ कहाँ पर है? सारनाथ लायन कैपिटल कहाँ है? सारनाथ म्यूजियम में फ्रंट में ही रखा हुआ है। म्यूजियम में जैसे ही एंटर करेंगे बिल्कुल फ्रंट सामने ही देखने को मिल जाएगा। कनिष्क का आवक्ष है मथुरा में। गोवर्धनधारी गुप्तकाल भारत कला भवन बीएचयू में है। दीदारगंज यक्षी पटना संग्रहालय में है। मौर्य टाइम ड्यूरेशन का है और ये है कुषाण काल का। गोवर्धनधारी गुप्त काल का है और दीदारगंज यक्षी मौर्य काल का ही है। बुक्स है और उनके राइटर का नाम काफी बार पूछा गया क्वेश्चन ये वाला भी है। Principle of art history Heinrich Wölfflin का है। The social history of art Arnold Hausser. Vision and difference Griselda Pollock. Meaning in the visual arts Erwin Panofsky.
Ted Birds, Ted Bates, Roger Rizv, O and M, David Ogilvy, D D B, William Bernbach, Leo Burnett, Leo Burnett. सुमेलित करना है इसे भी। सबसे पहले कुछ खास है, कुछ खास है कैडबरी डेयरी मिल्क। सच दिखाते हैं हम एनडीटीवी इंडिया। स्वप्न देखा है मैंने, cry child ride and you. ढूंढते रह जाओगे सब, सर्फ एक्सेल। चलिए यहाँ पे विज्ञानों, विज्ञापनों का क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस अरेंज करना है। सबसे पहले देखिए मैकैन एरिक्सन, कोका कोला का विज्ञापन ठंडा मतलब Coca Cola. F C B Ulka advertising Whirlpool, O and M Hatch Vodafone. Sunvida विज्ञापन डोमिनोज, डोमिनोज पिज्जा। शीर्षकों का क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस अरेंज करना है, जैसे इंद्राणी और इब्राहिम के जी सुब्रमण्यम का है, गर्ल एट the well वकील का है, स्वीपर्स के के हैबर का है, ब्लैक न्यूड आरा का है। कलाकारों को उनके कृतियों के अकॉर्डिंग अरेंज करना है। सबसे पहले जॉर्जियानो का है टेम्पेस्ट, पीटर पॉल रुबेंस का है रेप ऑफ यूरोपा, गिस्टर कॉर्बेट का है स्टोन ब्रेकर, हेनरी, हेनरी मैटिस का है रेड स्टूडियो। यहाँ पर भी सुमेलित करना है। नियोतांत्रिक वीरेंद्र फोटो यथार्थवाद विकास भट्टाचार्य, लोक नंदलाल बोस लोक कला के लिए फेमस रहे थे और अमूर्त एब्स्ट्रैक्ट के लिए जहांगीर साबावाला। जोकोमेटी का बहुत, जोकोमेटी का बहुत फेमस है मैन पॉइंट। ब्रांकुसी का है किस और मोरिनो मोरिनी का है horse and rider, Henry Moore का है बर्ड बास्केट। एक बार इन सारे आर्ट वर्क का आप पिक्चर जरूर देख लिएगा। यहाँ पे मैच द फॉलोइंग्स वाले क्वेश्चन लाइक देख लेते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है, पर्सपेक्टिव का यूज किए थे नवजागरण काल में, पॉलो विचेलो कहे जाते हैं। स्थिर मिश्र में स्थिर कला का यूज किया गया, लघु चित्र राजस्थान में और करारा मार्बल फ्लोरेंस में। और अगर पर्सपेक्टिव के बारे में पूछा जाए कितने टाइप्स के होते हैं, there are two types of perspective. पहला होता है लाइनर पर्सपेक्टिव और दूसरा होता है एरियल पर्सपेक्टिव। अब आप कैसे पहचानेंगे लाइनर और एरियल पर्सपेक्टिव को? सिंपल तरीके से हमने यहाँ पे टू पेपर ये कैनवस ले लिया, आप एज्यूम करें। सबसे पहले हम कोई लाइन के थ्रू जो ड्राइंग करेंगे that is called at liner perspective, ठीक है। जो रेखा के थ्रू कंपोज करते हैं उसे बोलते हैं लाइनर पर्सपेक्टिव। सेकंड, हमने कोई कॉम्पोजिशन बनाया उसमें कलर्स के थ्रू डिपिक्ट कर रहे हैं, that is called at aerial perspective, that means वायवीय परिप्रेक्ष्य। तो आपको याद रखना है परिप्रेक्ष्य कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं।
सही सुमेलित करना है यहाँ पर भी अल्प उद्भृत असीरियन नक्काशी गेट्स ऑफ पैराडाइज में देखने को मिल जाएगी। गेट्स ऑफ पैराडाइज किसका है ये भी याद रखना है, लॉरेंजो गिबर्टी का। लॉरेंजो गिबर्टी कौन है? Early Renaissance famous like architect भी कह सकते हैं इन्हें और स्कल्प्टर आर्टिस्ट भी। मध्य उद्भृत खजुराहो त्रिआयामी ब्रांकुसी। सही सुमेलित करना है। एक्वाटिंट रेजिन डस्ट का यूज किया जाता है एक्वाटिंट में। मेजोटिंट में रॉकर और रोलेट का यूज किया जाता है, ध्यान रखना है किसका, रॉकर और रोलेट का। नेक्स्ट है उत्कीर्णन इंग्रेविंग औजार। उत्कीर्णन में क्या इंग्रेविंग के टूल्स को यूज करते हैं। और शुष्क बिंदु ड्राई पॉइंट में ड्राई पॉइंट नीडल का यूज किया जाता है। रैम्ब्रा बहुत फेमस थे ड्राई पॉइंट के लिए, इन्होंने 300 प्लस एचिंग प्रिंट में काम भी किया है। और एडवर्ड मुंक, इनका लिथोग्राफी में काम देखने को मिल जाएगा। फ्रांसिस दी गोया का एचिंग ताम्र उत्कीर्णन में, और पॉल गॉगेन वुडकट में काम करते थे। And here the last question, गढ़ई कला कार्यशाला कहाँ पर है? दिल्ली में। शंखो चौधरी बहुत फेमस रहे हैं इसके लिए। भारत भवन भोपाल में है, चोलामंडल चेन्नई में है। राजा रवि वर्मा ओलियोग्राफी प्रेस कब लगाए थे? मुंबई में 1894 में। चोलामंडल 1966 के सी एस पानिकर ने इन्वेंशन किया। भारत भवन भोपाल में है, 1982 टाइम ड्यूरेशन है। सो फाइनली आज के क्लास में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। नेक्स्ट क्लास में इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इवन बेल आइकन अगर आपने प्रेस नहीं किया है so please press the bell icon and also like, subscribe and share. Thanks for watching. Best wishes for your exam.